नमस्कार, शराब घोटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से BJP की सारी एजनसीज कई रेड़ मार चुकी हैं, कई लोगों को गिरफतार कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी पैसा नही हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई भ्रिष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के में खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा है खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो अब बीजय पी मु मुझे बदनाम करना चाहते हैं मेरी इमानदारी पर चोट करना चाहते हैं इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि यह समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है यह मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया है मैंने बताया है कि उनके समन कैस से गयर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गयर कानूनी है क्या मुझे एक गयर कानूनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानूनी रूप से सही संबन आएगा तो मैं पूरा सहयूग करूँगा BJP का मकसद जाच करना तो है इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभा चुनाव के पहले इनने मुझे संबन भेजा है क्यों? इस जाच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया? CBI ने मेरे को आठ महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोगसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने केजरीवाल को बुला लो और उसे ग्रिफतार कर लो ताकि मैं लोगसभा चुनाव में प इतने उधारन है जहां किसी पार्टी के नेता के खिलाफ EDI, CBI के मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो नेता बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टी जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफा रफाद अफागर दिये जाते हैं जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज से सौधिया संजे सिंग और विजयन आयर इसलिए जेल में नहीं कि उन्होंने ब्रषटाचार किया है वो इसलिए जेल म में शामिल हो चुके आज तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डाल के और भृष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवा के ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जनतंत्र के लिए बहुत गलत है इसे रोकना होगा मैं हमेशा देश के लिए लड़ाऊं मेरा तन मन धन देश के लिए है मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूं आपका साथ चाहिए